हेलो बच्चों, कैसे हो आप? मेरा नाम है अभिषेक कानोड़िया और आपका फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे से चैनल sandeep coaching classes पर। बच्चों आज हम क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं? आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास टेंथ के मैथ्स का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है quadratic equation. बहुत से बच्चों को ये चैप्टर बहुत ही टफ लगता है, तो देखते हैं ये चैप्टर टफ है या आसान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। तो सबसे पहले बच्चों, सबसे पहले हम quadratic equation का फॉर्मेट देखते हैं कि इसका फॉर्मेट क्या होगा। तो बच्चों quadratic equation होती क्या है, पहले हम इस बारे में चर्चा कर लें। तो quadratic equation का जो फॉर्मेट है वो होता है, देखिएगा, तो इसका जो फॉर्मेट होगा वो होगा a x square plus b x plus c equals to zero. अब आप कहेंगे कि ये फॉर्मेट quadratic equation का क्यों है, तो मैं बता दूं इसके quadratic equation होने के पीछे का रीज़न जो है वो है वेरिएबल की पावर कितनी होना, टू होना, जिसे हम डिग्री कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? डिग्री। कभी मान लीजिए, कभी मान लीजिए किसी इक्वेशन की डिग्री कितनी हो, टू हो। सर डिग्री क्या होता है? डिग्री जो होता है वो होता है highest power, highest power of variable. क्या बच्चों? हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल, मतलब यहाँ पर आप देखें वेरिएबल की पावर टू है, यहाँ पर वेरिएबल की पावर कुछ नहीं लिखा मतलब वन है, और यहाँ पर तो वेरिएबल है ही नहीं। तो कभी हाईएस्ट पावर टू है या फिर कहें डिग्री टू हो तो हम उसे कहते हैं quadratic equation. क्या कहते हैं बच्चों? Quadratic equation. तो मैं आपके सामने कुछ एग्जाम्पल लिखना चाहूँगा quadratic equation के, तो कुछ एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा कि quadratic equation कैसी दिखती है। तो quadratic equation जो होगी वो होगी two x square plus three x plus five equals to zero. क्या ये quadratic equation है? तो जवाब है यस, ये quadratic equation है। क्यों सर? क्योंकि यहाँ पर आप देखें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है, और यहाँ पर ये टू थ्री फाइव क्या है, कोएफिशिएंट है। तो यहाँ पर ए कितना होगा, टू होगा। कभी कंपेयर करें तो बी कितना होगा, थ्री होगा, और सी कितना होगा, फाइव होगा। इसके कुछ और एग्जाम्पल लिखते हैं। तो क्या मैं आपसे पूछूंगा कि nine x square plus thirty eight x minus का टेन, क्या ये quadratic equation है? तो जवाब है सर यस, ये quadratic equation है, क्योंकि यहाँ पर वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर है वो कितनी है, टू है। तो जब भी वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू हो या फिर कहें डिग्री टू हो तो वो quadratic equation का एग्जाम्पल होगा। मैं और एग्जाम्पल देता हूँ, तो आपसे कहूँगा five x square plus seven x equals to zero, क्या ये quadratic equation है? तो आप कहेंगे कि सर ये तो इसके अंदर फॉर्मेट में तो तीन टर्म थी और यहाँ पर फॉर्मेट में दो ही टर्म है, तो क्या ये quadratic equation होगी? तो जवाब है यस, ये quadratic equation होगी, यस होगी, क्योंकि हमें मतलब किससे होता है, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर, और वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कभी टू है और या फिर कहें डिग्री टू है, तो ये quadratic equation का एग्जाम्पल डेफिनेटली होगा। तो ये भी एग्जाम्पल है। कभी मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखूं, क्या लिखूं, nine x square minus thirty six, क्या ये quadratic equation है? तो आप कहेंगे सर ये भी quadratic equation है, भले से इसके अंदर दो टर्म है, इसमें तीन टर्म होती है, माना फॉर्मेट में तीन टर्म होती है, पर कभी हम यहाँ चेक करें तो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, और वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कभी टू है तो वो quadratic equation डेफिनेटली होगी, भले से एक टर्म हो, दो टर्म हो या तीन टर्म हो। मैं यहाँ पर एक और एग्जाम्पल लिखना चाहूँगा, क्या eight x square equals to zero, क्या ये quadratic equation है? तो जवाब आप सोच रहे होंगे कि शायद ये quadratic equation ना हो, पर मैं कहूँगा कि यस ये quadratic equation ही है, क्योंकि यहाँ पर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है बच्चों, टू। कभी वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू हो या फिर कहें डिग्री टू हो तो वो quadratic equation डेफिनेटली होगी, चाहे उसके अंदर तीन टर्म हो या फिर दो टर्म हो या फिर सिंगल टर्म हो, ये quadratic equation होगी। अब मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, क्या ये quadratic equation होगी, root five x square plus seven x minus nine, क्या ये quadratic equation होगी? तो जवाब है यस, ये भी quadratic equation होगी, क्योंकि हमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी चाहिए, टू। कभी ये वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू हो तो ये quadratic equation डेफिनेटली होगी। मैं एक और एग्जांपल देना चाहूँगा। अब आप कहेंगे कि क्या ये quadratic equation है? तो आप कहेंगे सर नहीं, आप कहेंगे नहीं, पहली नज़र पे देखने पर आपको ये क्वाड्रेटिक नज़र नहीं आ रही है। क्यों नहीं आ रही है? क्योंकि आप कहेंगे सर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर तो वन है और वन हो तो वो क्वाड्रेटिक तो नहीं होता। तो जवाब मैं कहना चाहूँगा कि अभी आप कहने से पहले इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व कर लें, फिर कहें कि क्या ये क्वाड्रेटिक की एग्जाम्पल है या नहीं है। तो सॉल्व करने में क्या जाता है बच्चों, तो एक बार सॉल्व करके देखते हैं। तो x plus one का होल स्क्वायर, यहाँ पर एक फॉर्मूला लग रहा है और ये फॉर्मूला क्या है, सबसे बेसिक फॉर्मूला होता है बच्चों, a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है बच्चों, a square plus b square plus two a b. ये फॉर्मूला आपको डेफिनेटली याद होगा। तो यहाँ पर मैं a plus B का होल स्क्वायर लगा रहा हूँ, तो क्या बनेगा बच्चों, x square plus one square. और कभी हम आइडेंटिटी लगाएं, आइडेंटिटी को और अच्छे से लगाएं तो यहाँ पर क्या होगा, टू ए बी, टू ए कितना है बच्चों x और b कितना है वन इक्वल्स टू कितना बच्चों ज़ीरो। कभी आप इसे और सॉल्व करें तो क्या मिलेगा आपको, x square two x into one कितना हो जाएगा बच्चों टू एक्स और वन का स्क्वायर वन। क्या आपको जो पहली नज़र में quadratic equation नहीं नज़र आ रही थी तो क्या आपकी मेंटेलिटी चेंज हो गई? हाँ है ना, क्या आपकी मेंटेलिटी चेंज हो गई? क्या ये अभी क्वाड्रेटिक नहीं थी और अब क्या क्वाड्रेटिक हो गई? तो मैं कहूँगा यस, ये quadratic equation शुरू से ही थी, आप बस x को देख रहे थे, आपने उसे सॉल्व नहीं किया था। तो ये quadratic equation का ही एग्जाम्पल था। तो बच्चों एक और एग्जाम्पल लेते हैं, कभी आपको ये समझ आया हो तो। तो मैं यहाँ पर एक quadratic equation का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, x plus five x plus three equals to zero. अब आप कहेंगे पहली नज़र पे देखने पर, पहली नज़र का प्यार तो होता ही है, वैसे पहली नज़र में देखने पर आपको ये जो दिख रहा है वो क्वाड्रेटिक नज़र नहीं आ रहा है। तो आप, आपको क्यों नज़र नहीं आ रहा है? क्योंकि आप कहेंगे सर x की पावर तो वन है और जब पावर वन हो तो वो क्वाड्रेटिक नहीं होता, क्या होता है वो लीनियर इक्वेशन होता है। पर बच्चों यहाँ पर अभी मैंने आपसे एक बात कही थी कि अभी इसे आप इतनी जल्दी मेंटेलिटी नहीं बनाएं, आपको इसे सॉल्व करना चाहिए और कभी सॉल्व करने के बाद ये क्वाड्रेटिक बन जाती है या नहीं बनती है तो सॉल्व करने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं। तो बच्चों x प्लस फाइव का मल्टीप्लाई x प्लस थ्री से है, तो मैं x का मल्टीप्लाई क्या कर रहा हूँ, x का मल्टीप्लाई किसके साथ करने जा रहा हूँ, x प्लस थ्री के साथ। x का मल्टीप्लाई x प्लस थ्री के साथ और प्लस फाइव का मल्टीप्लाई किससे होगा बच्चों, x प्लस थ्री के साथ। अब क्या करें, x का मल्टीप्लाई x के साथ करें तो क्या हो जाएगा x स्क्वायर, x का मल्टीप्लाई थ्री के साथ होगा तो क्या हो जाएगा बच्चों थ्री एक्स, फाइव का मल्टीप्लाई x के साथ होगा तो हो जाएगा फाइव एक्स, और फाइव का मल्टीप्लाई थ्री से होगा तो फाइव थ्री ज़ा कितना हो जाएगा बच्चों फिफ्टीन। यहाँ पर आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब x square as it is, अब आप देखिए ये दोनों लाइक टर्म्स हैं और लाइक टर्म्स होने की वजह से ये ऐड हो जाएगी और फाइव प्लस थ्री मिलकर कितना हो जाएगा एट एक्स प्लस फिफ्टीन। तो मैं कहूँगा आपको पहली नज़र में ये क्वाड्रेटिक नहीं नज़र आ रही थी, पर आपकी अब शायद से मेंटेलिटी चेंज हो गई होगी और ये क्वाड्रेटिक हो चुकी होगी। सर क्यों? क्योंकि देखिए पिछले क्वेश्चन में भी हाईएस्ट पावर टू थी और यहाँ पर भी हाईएस्ट पावर टू है, तो जब हाईएस्ट पावर टू हो तो ये क्वाड्रेटिक डेफिनेटली होती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये quadratic equation समझ में आई होगी। अब बच्चों मैं एक एग्जांपल और लेता हूँ और आपको बताता हूँ। तो मान लीजिए क्वेश्चन है x plus one, x plus two और यहाँ पर x प्लस थ्री x plus four, ये क्वेश्चन है। तो क्या ये quadratic equation है? आप कहेंगे कि आ, सर x x का मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर होगा, होगा बिल्कुल होगा। इधर x और x का मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर होगा। स्क्वायर होने पर क्या बन जाएगी ये क्वाड्रेटिक। पर बच्चों मैं आपसे फिर से कहना चाहूँगा, इतनी जल्दी मेंटेलिटी नहीं बनाए। अभी मेंटेलिटी बनाने में थोड़ा सा टाइम ले। क्यों टाइम ले? क्योंकि अभी से सॉल्व करना बाकी है। आप पहले से सॉल्व करें, सॉल्व करने के बाद आपको जैसे ही हाईएस्ट पावर टू नज़र आए तो आप बोल दे क्वाड्रेटिक है, और कभी हाईएस्ट पावर टू नज़र नहीं आ रही है तो ये डेफिनेटली क्वाड्रेटिक नहीं होगी। तो चलिए देखते हैं। तो x का मल्टीप्लाई इस x प्लस टू से कर देते हैं और इस वन का मल्टीप्लाई किससे कर दें बच्चों, x प्लस टू से। इधर x का मल्टीप्लाई किससे कर दें बच्चों, x प्लस फोर से, और इस थ्री का मल्टीप्लाई भी कर दें किसके साथ बच्चों, x प्लस फोर से। करते हैं हम मल्टीप्लाई, तो x इंटू एक्स क्या हो जाएगा बच्चों, एक्स स्क्वायर, और x का मल्टीप्लाई टू से करें तो हो जाएगा टू एक्स। यहाँ पर वन का मल्टीप्लाई x से करें तो वन एक्स, और वन का मल्टीप्लाई टू से तो क्या हो जाएगा बच्चों, टू। अब x का मल्टीप्लाई x से करें तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, और x का मल्टीप्लाई फोर से करें तो हो जाएगा फोर एक्स, और थ्री का मल्टीप्लाई x से थ्री एक्स, और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब आप कहेंगे सर ये क्वाड्रेटिक है, आप तो आप पहचान गए क्वाड्रेटिक है, पर मैं कहूँगा बच्चों अभी शांति रखें, शांति का फल मीठा होगा। तो बच्चों कैसे होगा देखते हैं। क्या ये एक्स स्क्वायर है, क्या ये एक्स स्क्वायर है? हाँ है ना बच्चों। अब बताओ ये एक्स स्क्वायर प्लस का है, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का, और एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर क्या हो जाएंगे कैंसिल। तो क्या मैं इसे यहीं पर कैंसिल कर सकता हूँ? हाँ है ना। अब बच्चों बताओ two x plus one x क्या हो जाएगा three x plus two as it is, और four x plus three x मिलकर कितना हो जाएगा सेवन एक्स, और प्लस का ट्वेल्व एज इट इज. हाँ है ना बच्चों। अब ये थ्री एक्स लाइक टर्म्स होने की वजह से सबको एक काम करता हूँ मैं उस तरफ ले जाता हूँ, तो यहाँ पर क्या बचेगा ज़ीरो। अब ये थ्री एक्स उधर गया तो सेवन एक्स में से थ्री एक्स माइनस हुआ तो क्या हो जाएगा फोर एक्स, और टू उधर गया तो ट्वेल्व में से टू माइनस हुआ तो क्या बचा टेन। अब मैं पूछना चाहूँगा क्या वेरिएबल की हाईएस्ट पावर वन है या टू है? तो जवाब है सर ये तो वन है। मतलब शुरू में ये क्वाड्रेटिक दिख रही थी पर बाद में पता चला कि ये quadratic equation नहीं है। तो बच्चों quadratic equation आपको समझ आई होगी। quadratic equation जो होती है वो इक्वेशन होती है जिसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या हो बच्चों, टू हो। कभी वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू हो ऐसी इक्वेशन में, उन इक्वेशन को हम क्या कहते हैं, quadratic equation कहते हैं। बच्चों याद रखिएगा पहली नज़र में कुछ इक्वेशन क्वाड्रेटिक नहीं दिखेगी और हो सकता है वो क्वाड्रेटिक हो।
और पहली नज़र में कुछ इक्वेशन क्वाड्रेटिक दिख रही हो, बाद में पता चलता है वो तो क्वाड्रेटिक है ही नहीं। इसका मतलब हमें अपने दिमाग का इस्तेमाल करना है और सिर्फ नज़र पे ध्यान देना है। मतलब ऐसा नहीं हो कि बस देख के ही आप पता कर लें, नहीं बच्चों, मैथ्स जो होता है वो देख के पता करने की चीज़ नहीं है, उसे थोड़ा तो सॉल्व करना होता है। तो बच्चों जल्दी से आप इसे नोट डाउन कर ले। हाँ बच्चों, आपको quadratic equation का फॉर्मेट तो पता चल गया होगा, मैं एक बार और बता दूं इसका फॉर्मेट क्या है। तो फॉर्मेट जो है वो है a x square plus b x plus c equals to zero. एक काम करते हैं, इसे याद करने के लिए मैं इसे बोल देता हूँ हिंदी का मियाँ। मियाँ भाई, आपने नाम सुना होगा मियाँ। और ये कौन है? बीबी। ये कौन है बच्चों? बीबी, मियाँ बीबी। और ये जो है उनका बच्चा है। तो यहाँ पर याद रखिएगा, याद रखिएगा quadratic equation की सबसे मेन बात यह है कि इस पिक्चर में मियाँ का होना ज़रूरी है। किसका होना ज़रूरी है? मियाँ। कभी मियाँ नहीं हुआ तो ये क्वाड्रेटिक नहीं होगी। आप बता सकते हैं क्यों? क्योंकि मियाँ ही तो है x की पावर टू, कभी पावर टू ही नहीं होगी तो quadratic equation नहीं होगी। इसलिए आपको बता दूं इस पूरे चैप्टर में मियाँ का होना बहुत ज़रूरी है, चाहे बीवी हो या बच्चा हो। मियाँ प्लस बीवी भी क्वाड्रेटिक बनाएगी, मियाँ प्लस बच्चा भी क्वाड्रेटिक बनाएगा, पर याद रखना बीवी प्लस बच्चा क्वाड्रेटिक कभी नहीं बना सकता। तो याद रखिएगा मियाँ प्लस मियाँ बीवी बच्चा हो या मियाँ बीवी हो या फिर मियाँ बच्चा हो तभी क्वाड्रेटिक बनेगी। तो बच्चों आप समझ गए होंगे। तो आपको बता दूं quadratic equation अभी हमने देखी, इसकी डिग्री बच्चों कितनी होती है? डिग्री होती है टू। डिग्री टू का मतलब हाईएस्ट पावर कितनी होगी बच्चों? टू। अब हाईएस्ट पावर टू होने की वजह से, हाईएस्ट पावर टू होने की वजह से इस वेरिएबल के दो आंसर आएंगे। कितने आंसर आएंगे? दो। एक तो फर्स्ट आंसर और एक क्या होगा? सेकेंड आंसर। इसके दो आंसर आएंगे। आंसर को हम क्या बोलते हैं ये आप जानते हैं, आंसर को हम रूट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूट वन, ये तो फर्स्ट रूट हो गया, और ये क्या हो जाएगा बच्चों? रूट टू भी बोल सकते हैं इसे। इसके दो रूट्स आएंगे या फिर जीरोस भी कहते हैं। जीरोस वर्ड हम पॉलिनोमियल में यूज़ करते हैं, पर यहाँ पर हम क्या वर्ड यूज़ करेंगे? रूट्स। तो यहाँ पर x के जो आंसर आएंगे वो दो आएंगे। तो आप कहेंगे सर दो क्यों आएंगे? क्योंकि यह quadratic equation है और quadratic equation में हाईएस्ट पावर टू होती है, इसलिए आंसर भी कितने आएंगे? टू। अब आपसे कोई कहे कि आंसर टू आएंगे कैसे, तो आपको बता दूं मेथड हम निकाल रहे हैं, method to solve quadratic equation.
Method to solve quadratic equation. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि भैया आपको जो दो आंसर मिलने वाले हैं वो आप लाओगे कैसे? तो आपके पास कितने तरीके हैं तो मैं बता दूं, आपके पास सबसे पहला तरीका है जिसे बहुत ही लोग पहले से ही जानते हैं, इसे बोलते हैं फैक्टराइजेशन मेथड। कौन सी मेथड बच्चों? फैक्टराइजेशन मेथड, जिसे हम एक और नाम से भी जानते हैं। ये नाम जो है वो है स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। इसे हम एक और नाम से भी जानते हैं, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। तो ये पहली मेथड है जिससे हम x के दो आंसर निकाल सकते हैं, रूट वन और रूट टू निकाल सकते हैं। और हमारे पास दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है जिस पे मैं स्टार लगा दूं, स्टार लगा दूं क्योंकि बहुत ही मोस्ट आईएमपी मेथड है, इसे मैं ब्लू पेन से भी लिखता हूं। और ये मेथड जो है वो है फॉर्मूला मेथड। क्या है बच्चों? फॉर्मूला मेथड। हमारे पास दूसरी मेथड जो है फॉर्मूला मेथड है। मैं इसका फॉर्मूला भी लिख दूं, वैसे मैं अभी समझा नहीं रहा हूं, पर अभी सिर्फ आपको आइडिया दे रहा हूं कि ये फॉर्मूला जो है थोड़ा सा अजीब है। Minus b plus minus under root b square minus four a c upon two है। हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे, पर अभी हम ये देख रहे हैं कि कितनी मेथड है आपको x के दो आंसर निकालने के लिए। पहली मेथड है फैक्टराइजेशन मेथड, दूसरी है फॉर्मूला मेथड, और हमारे पास तीसरी जो मेथड है वो तीसरी मेथड है क्या है बच्चों? कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड। क्या है बच्चों? कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड। तो हमें इन मेथड्स को क्या करना है, वन बाय वन डिटेल में पढ़ना है, वन बाय वन डिटेल में पढ़ना है। तो हमारे पास तीन तरीके हैं और तीसरा तरीके, तीन तरीके में सबसे बेस्ट तरीका मैं कहूँगा, सबसे बेस्ट कौन सा है? फॉर्मूला मेथड। एग्जाम में इस पे क्वेश्चन बहुत आते हैं और ये मेथड कहीं ना कहीं आपको पहले से भी आती है। कहाँ आपने क्लास नाइन्थ में फैक्टराइजेशन पढ़ा हुआ है पॉलिनोमियल्स में, इवन आपने क्लास टेंथ में पॉलिनोमियल चैप्टर है वहाँ पर भी ज़ीरोस तो आपने फाइंड किए हुए हैं। तो ये मेथड आपको पहले से थोड़ी थोड़ी तो आती है, पर ये जो मेथड है और ये सेकंड और थर्ड जो मेथड है बिल्कुल ही नई मेथड है जिसे हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो बच्चों जल्दी से आप इसे नोट डाउन कर लें। उम्मीद करता हूँ आपको quadratic equation का इंट्रोडक्शन समझ में आया होगा। कभी आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और कभी आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो बच्चों मैं आपके लिए ऐसी ही और लगातार वीडियो बनाते रहूँगा। अ, अभी हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा है, अब हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज 4.1, 4.2, 4.3। हम सारी एक्सरसाइज को वन बाय वन अपने चैनल पर लगातार अपलोड करते रहेंगे। तो जल्दी से आप इसे नोट डाउन कर लें। और आज मैं इस लेक्चर को यहीं कंप्लीट करूंगा, विदा लूँगा। Thank you, bye bye, tata, see you, Vande Mataram.